Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका cooking passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही झटपट बनने वाली नाश्ता की recipe शेयर करूँगी। फ्रेंड्स, जो बहुत ही आसान तरीके से पाँच मिनट में बनने वाली recipe है। फ्रेंड्स, इसके लिए मैं ना कोई स्पेशल सब्जी चाहिए, ना स्पेशल कोई मसाले, जिसके लिए हमें मार्केट भी नहीं जाना पड़ेगा बनाने के लिए। घर में ही जो हमारे अवेलेबल होंगे किचन में मसाले और सामान, उससे ही बनकर तैयार होने वाली recipe है। तो आप बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा इसको। और फ्रेंड्स, खाने में उतनी सुपर डिलीशियस है। फ्रेंड्स, आज इसी recipe देखनी तो मेरे चैनल पर नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मेरे न्यू वीडियो नोटिफिकेशन आपको फटाक से मिल जाए। recipe अच्छी लगे ज़्यादा लाइक शेयर जरूर करिएगा, वीडियो के बिना स्किप के पूरा वॉच करिएगा, जिससे कुछ भी मिस ना हो। आप recipe बनाए परफेक्ट ही बने। और फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर और भी स्नैक्स recipe और बहुत सारे हेल्दी nashta recipe भी अपलोड हैं, आप देख सकते हैं, बनाकर ट्राई कर सकते हैं। और मेरे चैनल पर और भी समर स्पेशल ड्रिंक भी अपलोड है, आप देखकर बनाकर ट्राई करिएगा, फीडबैक जरूर बताइएगा। चलिए recipe बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने छः पीसेस वाइट ब्रेड लिया है, आप ब्राउन ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हमें इसमें बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं है। और मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू बॉयल लिए हैं, इसे मैंने हैंड से ही मैश कर लिया है, आपको ग्रेट करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप हैंड से ही अच्छे से मैश कर ले। और एक मीडियम साइज़ का प्याज उसे भी मैंने इसे बारीक कट करके ले लिया है। आप अपने मनपसंद कोई भी सैलड वाली सब्जियाँ भी डाल सकते हैं जो आपके बच्चे ऐसे नहीं खाते हैं, आप इसमें ऐड कर दें, जैसे शिमला मिर्च, बीन्स, गाजर, पत्ता गोभी और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। ये मेरा होममेड चटनी है, कैरी, पुदीना, हरा धनिया, हरी मिर्च से बनी हुई। और ये मैंने टू टीस्पून जितना केचप लिया है, वन टीस्पून मैंने काली मिर्च पाउडर लिया है, मोटी कुटी लाल मिर्च ली है वन टू टीस्पून जितना, वन टीस्पून ही मैंने फाइन तीखी लाल मिर्च ली है। और ये मैंने नमक लिया है, अपने स्वाद अनुसार ही रखें आप इसको। और मैंने एक कप मैदा लिया है, आमचूर पाउडर लिया है वन टीस्पून जितना। अब आलू में हम प्याज को ऐड कर लेंगे और केचप को भी डाल देंगे, हरी चटनी को भी डाल देंगे, वन फोर्थ टी स्पून जितना नमक को डाल देंगे, हाफ टी स्पून जितना तीखी लाल मिर्च को डाल देंगे, वन फोर्थ टी स्पून जितना काली मिर्च पाउडर को डाल देंगे, वन टीस्पून जितना आमचूर पाउडर को डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब एक बाउल में मैदा को डाल लेंगे, वन फोर्थ टी स्पून जितना काली मिर्च पाउडर को डाल देंगे, मोटी कुटी लाल मिर्च को डाल देंगे। फ्रेंड्स, तीखा और नमक की क्वांटिटी अपने हिसाब से ही रखें। वन फोर्थ टी स्पून जितना नमक को भी डाल दिया मैंने, हरे धनिया को भी डाल दिया। अब इसको मिक्स कर देंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका घोल बना लेंगे। फ्रेंड्स, हमें बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखना है, सेमी कंसिस्टेंसी रखनी है इसकी। ये देखिए, और इसको रेस्ट पे नहीं रखना है और कुछ भी इसमें ऐड नहीं करना, ना बेकिंग सोडा ना बेकिंग पाउडर। आप ब्रेड के पीसेस को ऐसे छोटी कटोरी या कोई आपके पास छोटा ग्लास है जो आप उससे इसके गोल गोल पीसेस कट कर लें।
ये देखिए, और बचा हुआ ब्रेड है, उसको आप ब्रेड क्रम बनाकर किसी भी स्नैक्स में यूज कर ले, या आप इसको ऐसे भी तवे पर सेक कर चाय के साथ खा सकते हैं, या आप इसको फाइन पीस कर किसी भी सब्जी में ग्रेवी में भी थिक करने के लिए यूज कर सकते हैं। कुछ भी वेस्टेज नहीं जाएगा। ऐसे ही सारे पीसेस देखिए मैंने कट करके रेडी कर लिए हैं। अब इसमें आलू की स्टफिंग टू टीस्पून भर के हम अच्छे से स्टफ कर देंगे और अच्छे से फैलाकर इस पर लगा देंगे। ये देखिए, हैंड से अच्छे से सेट कर देंगे जिससे हम फ्राई करें तो ये निकले नहीं। फ्रेंड्स, आप इसको बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगी, बड़ों को भी बच्चों को भी। देखिए मैंने सारे बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब मैंने गैस ऑन करके उस पर कढ़ाई रख दिया, गैस फ्लेम को हाई रखा, उसे मैंने रिफाइंड ऑयल को डाल दिया है और ऑयल को मीडियम गर्म होने देंगे। अब इतने एक बार घोल को फिर से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक एक पीस डालकर इसको डिप कर लेंगे और जो इसमें एक्स्ट्रा बैटर है उसको साइड में करके ऐसे निकाल देंगे और एक एक पीसेस करके डालेंगे। मीडियम गर्म तेल में ही डालेंगे, बहुत ज़्यादा गर्म तेल में नहीं डालेंगे। और एक बार में जितने आए फ्रेंड्स आपकी कढ़ाई या पैन में उतने ही डालें जिससे वो आसानी से फ्राई हो सके। देखिए मैंने भी एक बार में चार पीसेस डालें और हाई टू मीडियम कर दिया मैंने गैस को। अब इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा ऐसे ऑयल को उछाल देंगे क्योंकि मैं क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ऑयल को नहीं डाला है। और अब थोड़ा सा फ्राई होने के बाद इनको दूसरे साइड हम टर्न कर देंगे और उलट पलट कर ही ऐसे फ्रेंड्स हम इनको अच्छा सा कलर आने तक, क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही झटपट बनने वाला नाश्ता है। आप इसको कभी भी इवनिंग में, मॉर्निंग में या दिन में छोटी मोटी भूख के टाइम कभी भी बनाकर ट्राई कर सकते हैं। आप इसको बनाकर खाएंगे ना तो आपको बहुत पसंद आएगी। देखिए आपको देख कर ही लग रहा होगा कितना डिलीशियस है ये, कितना क्रिस्पी। ये देखिए देख कर आ रहा है ना फ्रेंड्स मुंह में पानी, तो बनाकर ट्राई करिएगा और साथ में मुझे भी सपोर्ट करिएगा। देखिए मैंने सारे फ्राई करके रेडी कर लिए, मैंने प्लेट में सर्व कर लिया है इसको। मैंने होममेड हरी चटनी के साथ और केचप के साथ सर्व किया। अब इसको चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ या विदाउट ऐसे भी इसको खा सकते हैं, बहुत ही डिलीशियस लगेगा। आपको कट करके दिखाती हूँ। देखिए कितना ऊपर से क्रिस्पी है ये और अंदर से इसमें कितनी डिलीशियस स्टफिंग है। आप इसको बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा और फीडबैक ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल पर और भी स्नैक्स recipe हैं, मैं उनको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, आप देख सकते हैं और मेरे चैनल पर विजिट करके भी देख सकते हैं। और recipe अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा प्लीज़ फ्रेंड्स, और सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिए। Thanks for watching my video. Love you too family. Thanks for watching.